वो आपको बिल्कुल ही न्यू डिज़ाइन में देखने को मिलेगा। एच शेप टेल लाइट्स हो गया है जो कि बल्ब में ही है, बट देखने में यहाँ पे पहले से काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। मैन्युफैक्चरिंग डेट अगर आप देखते हैं तो ये आप देख सकते हैं, आप कंप्लीट इसे यहाँ पे बेंड भी अगर कर देते हैं तो भी यहाँ पे फ्रेंड्स ये यहाँ पे टूटने वाला नहीं है। तो इस बार कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी अच्छा फ्रेंड्स बिल्ड क्वालिटी का जो है वो यूज़ किया है। तो फाइनली फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आप देख सकते हैं हमारे सामने में प्रेजेंट ऑल न्यू हीरो की Splendor Xtec 2.0 का New Model 2024 वाला वेरिएंट। और आज फ्रेंड्स आपको हम सुनाने वाले हैं इस बाइक का exhaust note, on road pricing details भी आपको हम बताएंगे और साथ के साथ सीट हाइट भी यहाँ पे आपको लाइव दिखाने वाले हैं कि कितना इसका रहता है। तो अगर आप भी प्लान कर रहे थे न्यू हीरो की स्प्लेंडर को परचेस करने की तो आप आज के इस वीडियो को देख लें। Xtec 2.0 जो है वो फाइनली लॉन्च हो चुका है, डीलरशिप्स पर आना भी स्टार्ट हो गया है। ये वीडियो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं कृष्णा हीरो देवघर में। तो फ्रेंड्स अगर आप देवघर गिरिडीह वगैरह से बिलोंग करते हैं तो शोरूम विजिट कर लें। सबसे पहले तो आपको हम इसका जो ऑन रोड प्राइस है वो बताना चाहेंगे। तो करेंटली अभी इस मॉडल का जो ऑन रोड प्राइस है वो जा रहा है वन लाख एट हंड्रेड रुपीज़, मतलब ऑलमोस्ट एक लाख रुपए की यहाँ पे अपनी स्प्लेंडर जो है वो हो चुकी है। बट इसमें काफ़ी ज़्यादा आपको फीचर्स मिलता है, जैसे कि कंपनी ने यहाँ पे एलईडी जो लाइट्स है वो आपको प्रोवाइड कर दिया है। ऑल एलईडी यहाँ पे लाइट्स मिल जाता है, पासिंग स्विच आपको देखने को मिलेगा। एक यहाँ पे हज़ार लाइट का भी कंपनी ने फीचर ऐड कर दिया है जिससे कि आप चारों इंडिकेटर्स को ऑन कर सकते हैं। तो अब हम इसका एग्जॉस्ट नोट आपको सुनाते हैं। सबसे पहले तो आप इसका एग्जॉस्ट नोट सुन लें। अभी आइडल कंडीशंस में कुछ ऐसा यहाँ पे आपको एग्जॉस्ट मिलेगा जो कि पहले से यहाँ पे थोड़ा सा बेसी मुझे फील हो रहा है। तो ये फ्रेंड्स आपने सुना इसका एग्जॉस्ट नोट, अब आपको हम इसका इंजन साउंड सुनाते हैं। तो हीरो की जो स्प्लेंडर है वो फ्रेंड्स अपने इंजन रिफाइनमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है और इंजन यहाँ पे फ्रेंड्स आपको सेम मिल जाता है जो कि ई ट्वेंटी पेट्रोल को यहाँ पे सपोर्ट करता है। बाकी यहाँ पे अगर हम बात करते हैं इसके टैंक की, तो आप टैंक का जो डिज़ाइन है वो देख सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी अच्छा आपको जो है वो डिज़ाइनिंग वर्क देखने को मिलेगा। डुअल टोन कलर्स का यहाँ पे यूज़ किया गया है, क्रोम एक्सेंट्स वगैरह भी यहाँ पे ऐड किया गया है जिससे कि बाइक यहाँ पे आपको फ्रेंड्स फील कराएगी कि हाँ आप एक यहाँ पे प्रीमियम मॉडल चला रहे हैं। तो अब यहाँ पे फ्रेंड्स हम बाइक में बैठते हैं, आपको जो इसका सीट हाइट है वो भी दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप बात करते हैं यहाँ पे मेरी हाइट की, तो मेरी जो हाइट है वो फाइव फीट फाइव इंच के अप्रॉक्स में है और आप देख पा रहे होंगे पैर जो है वो यहाँ पे बिल्कुल ही कंफर्टेबली मेरा आ जा रहा है। तो आप सीट हाइट का यहाँ पर आइडिया लगा सकते हैं, दोनों साइड से यहाँ पे मेरा पैर जो है वो कंफर्टेबली आ रहा है। बाकी आप यहाँ पे कंप्लीट लुक्स भी देख सकते हैं बैठने के बाद बाइक कैसी लगती है। पहले से फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो बाइक आपको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील होने वाली है। साथ के साथ फ्रेंड्स अगर आप इसके सिटिंग पोस्चर को भी देखते हैं तो वो बिल्कुल ही अपराइट है। हम एकदम स्ट्रेट बैठे हुए हैं। इसका हैंडल बार्स जो है वो यहाँ पे मतलब कंपनी ने इस तरह से डिज़ाइन किया है कि बैठने के बाद आपको कंफर्ट यहाँ पे काफ़ी अच्छा फील होता है। तो एक बार यहाँ पे हम बाइक को स्टार्ट करते हैं।
तो ये आप देख सकते हैं इसका साइड से लुक्स कुछ ऐसा यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताएं कि आपको न्यू यहाँ पे हीरो की Splendor Plus Xtec 2.0 कैसी लगी है। बाकी कलर ऑप्शंस की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे 2.0 में। फिलहाल में भी यहाँ पे बाइक रेड कलर में हमारे सामने में प्रेजेंट है, जो कि यहाँ पे बाइक देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। अगर आप इसके यहाँ पे साइड लुक को देखते हैं इस साइड से, तो यहाँ पे आपको इसका जो किक स्टार्ट है वो देखने को मिल जाएगा। कंपनी यहाँ पे फ्रेंड्स आपको प्रोवाइड करती है आई थ्री एस का स्विच। इस साइड में यहाँ पे इसका इलेक्ट्रिक स्टार्ट, साथ के साथ में यहाँ पे फ्रेंड्स आपको फुल्ली डिजिटल मीटर मिल जाता है, जो कि आता है फ्रेंड्स यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में, जिसमें कि यहाँ पे फ्रेंड्स आपको कॉल भी दिखाएगा, messages alert, miss call alert, phone का बैटरी का परसेंटेज भी जो है वो आपको यहाँ पे शो करता है। और अगर आप फ्रेंड्स इसके यहाँ पे देखते हैं कंप्लीट यूज़र इंटरफेस को, तो काफ़ी सिंपल सा है। एक मोड्स का बटन दिया गया है जिससे कि आप यहाँ पे ट्रिप मीटर अपना चेंज कर सकते हैं। दो ट्रिप मीटर्स यहाँ आपको मिलता है, ट्रिप ए ट्रिप बी। एक ओडोमीटर यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा, ये है लो फ्यूल इंडिकेटर। बाकी साइड स्टैंड इंडिकेटर भी कंपनी प्रोवाइड करती है, आई थ्री एस इंडिकेटर भी आपको मिलता है। तो इस बाइक में कंपनी आपको आई थ्री एस भी प्रोवाइड करती है, जो कि है आइडियल स्टार्ट स्टॉप सिस्टम। बाकी यहाँ पे आपको मिल जाता है एक अपना जो पास का स्विच आपको हमने बताया था वो इस साइड में यहाँ पे ऊपर में। और यहाँ पर आपको मिल जाता है फ्रेंड्स इसका एक हज़ार लाइट का स्विच। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है इसका हॉर्न और इंडिकेटर्स। तो काफ़ी लाउड यहाँ पे आपको हॉर्न देखने को मिलता है। साथ के साथ अगर आप इसके सीट को देखते हैं तो सीट का जो लेंथ है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छा है, कुशनिंग आपको अच्छी मिलती है। पीछे में यहाँ पे कंपनी ग्रैब रेल भी आपको प्रोवाइड कर रही है, जिसमें कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप छोटा मोटा लगेज वगैरह भी यहाँ कैरी कर सकते हैं। अगर आप इसके इंडिकेटर्स को देखते हैं और बैक लुक को अगर आप देखते हैं तो बैक से फ्रेंड्स यहाँ पे जो इसका टेल लाइट्स है वो आपको बिल्कुल ही न्यू डिज़ाइन में देखने को मिलेगा। एच शेप टेल लाइट्स हो गया है, जो कि बल्ब में ही है, बट देखने में यहाँ पे पहले से काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। मैन्युफैक्चरिंग डेट अगर आप देखते हैं तो 25 2024, मतलब बिल्कुल ही लेटेस्ट मैन्युफैक्चर्ड ये बाइक है। बाइक बनी और तुरंत ही डिस्पैच हो गई है। यहाँ पे हीरो का लोगो आपको दिख जाएगा ऊपर के साइड में। और अगर आप इसके टायर्स को देखते हैं तो टायर्स यहाँ पे आपको मिलता है फ्रेंड्स रियर में 80 बाई हंड्रेड का, जो कि 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स पे माउंट है। और ये कंपनी आपको सी एट के टायर्स यहाँ पे प्रोवाइड कर रही है। अगर आप इसके सस्पेंशंस को देखते हैं तो वो फ्रेंड्स आपको यहाँ मिल जाता है एडजस्टेबल, आप एडजस्ट कर सकते हैं। और इसकी ओवरऑल में जो बिल्ड क्वालिटी है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छी है, आपको हम दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं, आप कंप्लीट इसे यहाँ पे बेंड भी अगर कर देते हैं तो भी यहाँ पे फ्रेंड्स ये यहाँ पे टूटने वाला नहीं है। तो इस बार कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी अच्छा फ्रेंड्स बिल्ड क्वालिटी का जो है वो यूज़ किया है। इंडिकेटर्स जो है वो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको पहले की तरह फ्लेक्सिबल तो नहीं मिल रही है, बट इंडिकेटर्स का जो डिज़ाइन है वो यहाँ पे थोड़ा अलग कंपनी ने दिया है, जिससे कि ये देखने में यहाँ पे अच्छा लगता है। अगर हम इसकी भी बात करते हैं तो इस पर फ्रेंड्स आपको हम दिखाते हैं यहाँ पे वेट डालकर, आप देख सकते हैं।
ये आप देख सकते हैं कंप्लीट यहाँ पे हम इसके ऊपर बैठ गए हैं। तो ओवरऑल में जो बिल्ड क्वालिटी है वो पहले से यहाँ पे काफ़ी अच्छी आपको फील होने वाली है। साथ के साथ अगर आप इंजन को देखते हैं तो 97 सीसी का आपको इंजन मिल जाता है, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा पावर प्रोड्यूस कर देता है। माइलेज की अगर हम बात करते हैं तो ये बाइक आपको माइलेज प्रोवाइड करने वाली है 60 टू 70 के अप्रॉक्स में। बाकी वो आपकी राइडिंग स्टाइल पे डिपेंड करेगा कि आप किस हिसाब से राइड कर रहे हैं, रोड्स का कंडीशन कैसा है। तो 60 से 70 के अप्रॉक्स में जो है ये बाइक यहाँ पे माइलेज डिलीवर करती है। अगर हम फ्रंट टायर की बात करते हैं तो फ्रंट का टायर आप देख सकते हैं 80 बाई हंड्रेड का आपको यहाँ पे मिलता है, जो कि 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स पे माउंट है। यहाँ पे आपको दिखेगा रिफ्लेक्टर्स और ये है इसका टेलीस्कोपिक फोक्स। तो ये था अपना एक यहाँ पे कंप्लीट डिटेल्ड जो कि यहाँ पे न्यू हीरो की Splendor Plus Xtec 2.0 का था। मैं होप करता हूँ फ्रेंड्स आपकी डाउट्स हम क्लियर कर पाए होंगे। जल्दी हम इसका फाइनेंस वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे जिसमें कि फुल फाइनेंस डिटेल्स आपको हम बताएंगे। तो आज के इस वीडियो को फ्रेंड्स हम यहीं पर एंड करते हैं। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए I am Satyam Gupta signing off. Thank you friends.